एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। कैसा लगेगा आपको सुनकर कि यू एन की अध्यक्षता उस डिपार्टमेंट की नॉर्थ कोरिया कर रहा है। बिल्कुल सही सुना आपने, किम जोंग उन कर रहा है उस डिपार्टमेंट की जिस डिपार्टमेंट में परमाणु हथियारों को लेकर बात चलनी है। एक तरफ जहां ये सब कुछ हो रहा था, तो वहीं दूसरी तरफ यू एन एस सी में उत्तर कोरिया के मिसाइल परीक्षण को लेकर शुरू हुआ बवाल, और ये बवाल लड़ाई में बदला। एक तरफ भारत अमेरिका, दूसरी तरफ रूस चीन और उत्तर कोरिया। लेकिन रूस चीन की एक हरकत ने भारत को फंसने से बचा लिया। जानेंगे क्या है मामला, इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। यू एन में बदलाव की जरूरत है, ये PM Modi ने काफी पहले कहा था और ये बात बिल्कुल सही है। वैसे तो इस वक्त नॉर्थ कोरिया आप देखेंगे तो बिल्कुल पगलाया हुआ है। और नॉर्थ कोरिया ने अपनी शक्ति का प्रदर्शन कब किया? जब क्वाड की मीटिंग चल रही थी तब चीन और रूस जहां फाइटर जेट भेज रहे थे जापान के आसपास, चीनी नेवी जहां जापान को घेर रही थी, तो वहीं जैसे ही ये बैठक खत्म हुई वैसे ही तीन तीन मिसाइलें उत्तर कोरिया ने दाग दिया। और ये जो तीन तीन मिसाइलों का परीक्षण किया, ये साफ तौर पर बाइडेन को एक चेतावनी के रूप में दिया गया। वैसे तो कई ऐसे मीडिया हाउस हैं जिन्होंने मजाक भी बनाया और कहा कि बाइडेन को फेयरवेल देने के लिए उत्तर कोरिया ने इन तीन मिसाइलों को दागा। हालांकि अमेरिका को ये इतना बुरा लगा कि अमेरिका ने तुरंत यू एन एस सी में बैठक बुलवा ली कि हाँ, इसके खिलाफ हम वोट करते हैं और वोट में क्या करेंगे, हम उत्तर कोरिया तक पहुंचने नहीं देंगे तेल को, हम तेल पर ही सेंशन लगाएंगे। अब इस वक्त देखिए उत्तर कोरिया का हालात कैसा था। उत्तर कोरिया में महामारी फैली हुई है, खाने को दाने नहीं है, दवाइयां पहुंच नहीं रही है। ये अपने घरेलू नुस्खों से अपने आप को ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, पर दुनिया को दिखा रहे हैं कि हमें किसी की जरूरत नहीं है। दुनिया भर से जो मदद की बात भी कही जा रही है, नॉर्थ कोरिया उसे मान नहीं रहा है। अब इसी मुद्दे पर यू एन एस सी में लड़ाई हुई और ये लड़ाई किस रूप में पहुंची जानेंगे और भारत कैसे फंसते हुए बचा। पर उससे पहले जरा एक और इम्पोर्टेंट खबर जान लीजिए, और इस खबर को जानना बेहद जरूरी है ये जानने के लिए कि यू एन में रिफॉर्म क्यों जरूरी है। नॉर्थ कोरिया को चेयरमैनशिप मिल रही है, यानी नॉर्थ कोरिया चीफ बनेगा किस चीज का, यू एन के एक खास डिपार्टमेंट का चार हफ्तों के लिए। और ये डिपार्टमेंट सुनकर आपको हंसी आएगी, यू एन डिसआर्ममेंट फोरम। उत्तर कोरिया को इसकी अध्यक्षता दी जा रही है एक महीने के लिए। पैंसठ देशों का ये फोरम है, इस, इस फोरम में अध्यक्षता करेगा उत्तर कोरिया, जो खुद हथियारों को लेकर इतना ज्यादा आक्रामक है कि इसने किसी को नहीं छोड़ा है धमकाने से। धमकाने को लेकर करीब एक लाख से ज्यादा लोग ऐसे हैं जो उत्तर कोरिया के ह्यूमन राइट्स सिचुएशन का शिकार बने हैं। इसके अलावे अभी हाल फिलहाल में तो बाइडेन को मिसाइलों से स्वागत किया था। अब इस, अब ये तो वैसी ही बात हुई जैसे कि किसी बड़े क्रिमिनल को आप दे दो कि दुनिया में क्राइम हटाना है तो तुम उसको चेयर करो, कुछ इसी तरह की बात। जिसके बाद तीस देशों ने तो सीधे सीधे वॉकआउट करना शुरू कर दिया है कि हम इसके चेयरमैनशिप में कोई बातचीत नहीं करेंगे हथियारों को लेकर। ये तो बिल्कुल अन्याय हो गया है कि यहाँ पर अब चेयर करेगा उत्तर कोरिया। खुद यू एन के बहुत ज्यादा सेंशंस लगे हुए हैं, प्रतिबंध लगे हुए हैं उत्तर कोरिया के ऊपर, ऐसे में उसे ये हक है भी नहीं। अब आप सोचेंगे कि इसे फिर चेयरमैनशिप मिल कैसे गई, एक महीने के लिए ही सही, लेकिन ऐसा हुआ क्यों? तो सबसे बड़ी गलती है यू एन के नियमों। यू एन का जो रूल है उस रूल के हिसाब से रोटेशन चलता है, कभी एक सदस्य को, कभी दूसरे सदस्य को, कभी तीसरे सदस्य को अध्यक्ष पद दिया जाता है और इसी क्रम में उत्तर कोरिया का नाम आया। यही वजह है कि उत्तर कोरिया इस कुर्सी पर बैठेगा। बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, और बंदर के हाथ में उस्तूरा दे देने से वो हजामत नहीं करता है बल्कि कुछ और ही करता है। नॉर्थ कोरिया का यहाँ वही हाल है। खैर, जहाँ ये एक तरफ मसला चल ही रहा था तो वहीं दूसरी तरफ यू एन एस सी की लड़ाई भी आगे बढ़ी। अमेरिका ने ये सोचा कि हम तेल पर प्रतिबंध लगा देंगे, हम नॉर्थ कोरिया को बिल्कुल भी थोड़ा भी तेल जाने नहीं देंगे, और इसी को लेकर बहस चलनी शुरू हुई। जब क्वाड की मीटिंग हुई थी तो हमने आपको बताया था, जो जॉइंट स्टेटमेंट निकला था उस जॉइंट स्टेटमेंट में बात हुई थी कि उत्तर कोरिया जो लगातार मिसाइलों का परीक्षण करता है, ये परीक्षण सही नहीं है और ये मानवता के लिए खतरा है। ऐसे में उत्तर कोरिया पर विचार करना चाहिए। उत्तर कोरिया ने भी इस जॉइंट स्टेटमेंट को पढ़ा था और निकलने से पहले ही बाइडेन के तीन और मिसाइलों को ठोक दिया था। अब तिलमिलाहट में अमेरिका अपने पूरे सहयोगियों के साथ यू एन एस सी में पहुंचा और यू एन एस सी में पूरी तगड़ी प्लानिंग भी कर ली और जाहिर सी बात है भारत ने भी उस जॉइंट स्टेटमेंट में साथ दिया था। तो अब भारत के लिए एक ऐसा क्षण आ गया जिस क्षण में भारत को फैसला लेना था कि वोटिंग तो होगी, अब वोटिंग होगी तो भारत उत्तर कोरिया के खिलाफ जाता है या उत्तर कोरिया के साथ जाता है। खिलाफ तो जाना पड़ेगा। खिलाफ इसलिए जाना पड़ेगा कि क्वाड का मेंबर रहते हुए आप भले ही रूस के खिलाफ नहीं गए, आपने चीन का भी नाम नहीं लिया। भले सारे प्रोग्राम चीन के खिलाफ किए जा रहे हैं, ये चीन भी समझ रहा है, लेकिन दोनों में से किसी का नाम नहीं लिया। रूस के प्रति आपकी जो सहानुभूति है और रूस के साथ जो रिश्ते हैं वो चलो ठीक है, और उसको लेकर आपने जो किया बहुत सही किया, हमारे रिश्ते बिल्कुल नहीं बिगड़ने चाहिए। लेकिन उत्तर कोरिया जो कि जापान को उकसा रहा है और दक्षिण कोरिया को उकसा रहा है। ऐसे में भारत के पास समस्या ये आ गई थी कि यू एन में तो अब साफ साफ आना पड़ेगा। अगर वोट करता है उत्तर कोरिया के खिलाफ तो आप समझ लीजिए उत्तर कोरिया ने आज तक भारत के खिलाफ कोई उस तरीके का बयान नहीं दिया है। अभी रूस यूक्रेन की लड़ाई चल रही है, उत्तर कोरिया ने सीधे सीधे अमेरिका को दोषी बता दिया है, अमेरिका की नीतियों को दोष दे दिया है। लेकिन जब चीन और भारत के बीच तनाव चल रहा था तब ऐसा किसी भी तरह का कमेंट भारत के लिए या चीन के लिए उत्तर कोरिया ने नहीं दिया है। पर यू एन एस सी में अब भारत के सामने करो या फंसो वाली स्थिति थी और ऐसे में भारत को वोट करना पड़ता। लेकिन यहाँ पर ये लड़ाई इस तरीके से बढ़ी, वैसे तो जो अलाय देश थे, जो सहयोगी देश थे, तेरह मेंबर ऐसे ही सपोर्ट में थे, पंद्रह में से तेरह बाइडेन के साथ खड़े थे कि चलो भैया हम इस पे वोट करेंगे हाँ के पक्ष में। अब तेरह में जाहिर सी बात है भारत भी होगा। पर ये सब कुछ वोटिंग शोटिंग होती इससे पहले ही चीन और रूस ने कर दिया कांड। दरअसल चीन और रूस ने इस प्रस्ताव पर ही वीटो लगा दिया और कहा कि नहीं, ये प्रस्ताव आएगा ही नहीं, वोटिंग की बात तो दूर की है। और चीन और रूस के वीटो लगाने के बाद ये प्रस्ताव वहीं पर रुक गया और कहीं न कहीं भारत भी आगे फंसने से बच गया, एकदम से सामने आने से बच गया। पर हाँ, दुनिया के लिए एक बड़ा संकट जरूर खड़ा हो रहा है दिया है और रूस ने भी वीटो कर दिया है उत्तर कोरिया के खिलाफ। दुनिया के सामने संकट ये है कि इन तीनों का एक तगड़ा वाला ग्रुप बन रहा है, तीनों के पास हथियार हैं और तीनों तानाशाह हो चुके हैं और तीनों के पास हथियार हैं और तीनों की सत्ता की चाबी ऐसे ऐसे लोगों के हाथ में है जो काफी बड़े बड़े फैसले लेते हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।